नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल 4 के टेक में और आज इस वीडियोस में हम बात करने वाले हैं Google Adsense अकाउंट को create करने के बारे में जैसा कि आपको पता हुआ कि Google Adsense अकाउंट को create करते समय हमें कुछ सापधानिया बरतनी चाहिए जो कि हमें काफी helpful हो सकती हैं तो आज इस वीडियोस में हम जानेंगे कि किस पेकार से Google Adsense अकाउंट को create कर सकते हैं और क्या वो सापधानिया हैं जो हमें बरतनी चाहिए तो वीडियो पसंद आए तो like, share, comment शरू करना साथी साथ हमारे YouTube चैनल को subscribe भी कर लेना क्योंकि मैं आपको इसी प्रादी काफी interesting tech videos लाता रहता हूँ तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि हम किस पेकार से अपने Google Adsense अकाउंट को create कर सकते हैं तो अभी आप देख पा रहे होंगे कि मैं अपने laptop की screen पर आज चुका हूँ और हैं आपको दो tab open दिखाई दे रही हैं एक है Google Adsense का home page और दूसरा है एक YouTube channel जो की मेरा खुद का ही है जो की मैंने demo purpose के लिए बना रखा है अब यहां पर आपको YouTube channel मैंने क्यों open कर रखा है वो सारी चीज़े में बपता हूँआ क्योंकि आपको Google Adsense account के home page से अपना YouTube channel का URL है उसे दे कर Google Adsense account नहीं बना सकते एक तो यह बात है दूसरी चीज़ मैं आपको suggest करना चाहूँगा कि अगर आप अपना Google Adsense account बनाना चाहते हैं तो उस Gmail ID से कभी मत बनाईगा जिससे आपका YouTube channel बना हुआ है इससे in future अगर कभी भी आपके किसी एक Gmail account में problems आती है तो आपका एक Gmail account का जो account है बो safely बचा रहेगा जैसे कि आपको पता है अभी hacking का फॉस्जादा process जो है बो एक्टिवीट है तो कई लोगों के channels वगेरा hack हो जाते है तो बहाँ पर आपका एक account safe रहेगा अगर आप जो है तो अलग-लग Gmail ID से अपने दोनों accounts बनाते हैं तो चलिए मैं आपको start करके शुरू बताता हूँ कि कैसे करते हैं तो फर्स्ट फर्स्ट आपको करना है शुरू पर click जब आप एक नया AdSense account create करना चाहते हैं तो यहां पर हमने click कर दिया है और अभी मेरे थोड़ा connection slow है तो इसलिए यह खुलने में थोड़ा time लगा सकता है और बाकी काम हम अभी चलते-चलते करते हैं दोस्तो जैसे ही यह खुलता है आप से आपके Google accounts को मांगा जाएगा जिस भी आप Google account से अपना Google AdSense account बनाना चाहते हैं तो यहां पर मैं अपने एक Gmail ID से लोग इन करना चाहूँगा तो यहां पर मैंने पहले किसी Gmail ID से लोग इन नहीं किया था तो मैं अभी यहां पर लोग इन करता हूँ और उसके बाद हम चलते हैं तो देखिए आपको कुछ इस पिकार का इंटरफेस यहां पर देखने को मिलेगा और सबसे पहले आपकी जो website है वो आपसे मांगी जाएगी और अभी आपको एक नीचे option देख रहा होगा कि अभी मेरे पास website नहीं है तो चलिए पहले मैं आपको YouTube चैनल का URL ढाल के दिखा देता हूँ कि किस पिकार से problems आपको create होती है तो देखिए यहां पर मैंने YouTube चैनल का URL ढाल दिया है और यहां पर मैं चाहूँआ कि मुझे Google Adsense जो है वो suggest करे कि किस पिकार से मुझे edit करना है और अभी हम चलते हैं अपनी country के उपर तो मुझे भारत select करना है तो आप यहां पर देख सकते हैं मैं अभी यहां पर भारत select करता हूँ तो अभी हम चलते हैं और नीचे क्योंकि नीचे ही हमें भारत मिलेगा तो यह हमें मिल चुका है यहाँ पर हमने भारत सेलेक्ट किया बागी आप इन कंडिशन्स को पढ़ सकते हैं अच्छा हैं तो आप इसे स्क्रोल डाउन करके पढ़ सकते हैं वैसे इने पढ़ता कोई नहीं है यह आप जानते हैं उसके बाद मैं कानूनी समझोते को पढ़ लिया है या इसी यह सर्त है उसको स्विकार कीजिएगा और एडसन्स का इस्तेमाल सुरू करना पर क्लिक कीजिएगा लेकिन जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ यह अगले पीच पर नहीं जाएगा यहां के यहीं रह जाएगा तो देखिए रह चुका है आप यह क्यों रह गया है अब यह आपको यहां वेबसाइट है तब आप यहां पर अपना एडसन्स अकाउंट बना सकते हैं या आपका कोई ब्लॉग है तो उसके लिए गूगल एडसन्स अकाउंट बना सकते हैं तो अभी मेरे पास कोई वेबसाइट नहीं है तो मैं यहां पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद अपना आ complete हो जाएगा कुछ information डालने के लिए देखिए इस पगार का message आपको भी so हो सकता है कि इसे दुबारा से tie कीजिएगा तो मैं आपको suggest करूँआ कि आप एक बार अपने page को refresh करके दुबारा से सिस्ते इस्तेमाल कर सकते हैं और आपका जो AdSense का एक one step यहां बाला है वो complete होके आपको आगे जा सकता है तो देखिए मैंने दुबारा से click किया है और फिर भी यही message आता है तो मैं आपको पूरा AdSense account दुबारा से देखिए मुझे फिर से यही error आ रहा है तो कोई बात नहीं है चैलिए मैं दुबारा से इसे Google AdSense के home page पे चलता हूँ और इसे दुबारा से login करने की कोसिस करता हूँ तब देखते हैं क्या दिखाता है तो देखिए मैं आ गया हूँ और यहां पर मैंने दुबारा से शुरू किया है अब यह आप देख सकते हैं जल से जल मैं आपको करके देखा देता हूँ तो अभी आप देख पा रहे हैं कि हमारा जो Google का AdSense page है वो खुल चुका है और मतलब वो हमारी जो information है वो save होकर यहां आ चुकी है अब यह आप देख सकते हैं तो यहां पर सबसे पहले आ रहा है कि अपनी side को चोड़ें तो हमारे पास कोई website नहीं है तो हम यहां पर कोई चीज नहीं चोड़ सकते तो चलिए मैं आपको और अगर आपके पास कोई website है तो यहां पर आप बस click कीज़ेगा इस तरह से और अपनी website का URL यहां पर देख कर वस save कर दिज़ेगा आपकी website जो है वो automatic save हो जाएगी इसे मैं रद कर देता हूँ यहां पर कुछ जानकारियां है जो कि आपके साथ share करना बहुत ज़रूरी है और यही वो man's जानकारी है जो कि आपको Google AdSense account बनाते समय पिस्यस कर ध्यान रखनी है तो चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पर हमारा जो page है वो open हो चुका है और यहां पर गिराग के बारे में जानकारी के लिए मांगी जा रही है तो यहां पर आपको एक edit का options मिलेगा अगर आपको यहां पर नहीं मिल रहा है तो यहां पर आप के लिक करके हैं पर आपको दो options दिखाई देंगे एक एकल का और एक website का तो पहला option जो है वो individual के लिए है कि अगर आप एक single person है और किसी पिकार से YouTube चैनल या फिर अपनी कोई website चलाते हैं तो आप एकल person के लिए Google Adsense account बनाईएगा अगर आप किसी company के लिए Google Adsense account बनाना चाहते हैं तो website के लिए बनाईएगा तो मैं यहां से आप समझ सकते हैं कि आपको खुद के लिए किस पिकार से account बनाना है तो अगर आप एक YouTube चैनल चला रहे हैं तो एकल या फिर कोई नॉर्मल website चला रहे हैं जो कि आपके अंडर ज्यादा लोग काम नहीं कर रहे हैं आपकी company registered नहीं है तब आप एकल account बनाईएगा अगर registered है आपकी company तो आप website account बना सकते हैं तो एकल account पर क्लिक किया उसके बाद आता है नाम तो नाम यहाँ पर आप बो रखेंगे जो कि आपका actual name है Gmail ID का नाम आपका क्या है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता आपका जो actual name है वो आप यहाँ पर रखिएगा कुछ लोग कहते हैं कि आप अपनी website का नाम रखिए मैं आपको suggest करूँगा कि जो भी आपका नाम है वो आप यहाँ रखिएगा यहाँ पर आप अपना address डाल सकते हैं क्या है आपका जो भी address है दो पंक्ति आपको यहाँ दी गई हैं दोनों पंक्ति इसमें आप अपना address डाल सकते हैं आपके पास आपकी जानकारी यहाँ है जो कि आपको कुछ इस पिकार से मिलेगा, जो कि आप यहाँ पढ़ सकते हैं, सारी इंफर्मिशन आपको मिलेगी, और अगर आप बुक्तान खाता बगेरा चोड़ना चाहते हैं, तो आप यहाँ से चोड़ सकते हैं, तो यहाँ पर आप बुक्तान पर क्लिक करेंगे, और यह यहाँ पर खाते में बुक्तान के लिए आपका bank account statement चोड़ने के लिए जो चीजे हैं वो नहीं आ रही हैं, आप चाहें तो यहाँ से प्योग करता की information है, वो देख सकते हैं, खाता प्रतिवंदित कर सकते हैं, वाकि आप यहाँ पर खाता की और भी जानगारी देख सकते हैं, अब आप अपना bank account का चोड़ेंगे इसमें, तो मैं वो आपको बता दूँ कि जब आपके पास $10 कंप्लीट हो जाते हैं, तब आप अपना bank account यहाँ पर असानी से जोड़ सकते हैं, आपको वो जानगारी है, वो यहाँ पर मिलने लगेगी, जैसे आप यहाँ पर आते हैं, कि मैंने कुछ वगतान में गड़वर किया है, या फिर उस खही से information नहीं दिये है, तब आप उसको change कर सकते हैं, तो मैं आपको वो भी चीज दिखा दूँ, कि आप किस पकार से इस edit कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सारी information फेल हो गई है, और मैंने यह सारी एकल है, टेक्स का विक्तिगत दिया है मैंने, और वाकी आप देख सकते हैं, यह payment ID के लिए complete हो चुका है, सारा कुछ आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा, विद करता हूँ, आपको यह समझ आ गया होगा कि आपके इस पकार से अपने Google Adsons अकाउंट को create कर सकते हैं, तो विडियो पसंद आया है, तो like, share, comment जरू करना, साथी साथ हमारी YouTube चैनल को subscribe भी कर लेना, क्योंकि मैं आपको इसी प्राद के काफी interesting videos लाता रहता हूँ,